नमस्कार, Arunachal Samachar में आपका स्वागत है। मैं हूं मनोज कुमार शर्मा। आइए बुलेटिन में सबसे पहले देखते हैं मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने असम सहित कई राज्यों और जिला अधिकारियों के साथ कोरोना पर की चर्चा। पीएम ने देश में कोरोना महामारी से निपटने के लिए जांच का दायरा बढ़ाने और स्थानीय कंटेनमेंट जोन बनाने पर दिया जोर। अरुणाचल प्रदेश में पिछले 24 घंटे में कोरोना से चार रोगियों की मौत। राज्य में दर्ज किए गए 304 नए मामले और 214 रोगी हुए स्वस्थ। देश भर में पिछले 24 घंटे में चार लाख बाईस हजार से अधिक कोरोना रोगी हुए स्वस्थ। अरुणाचल प्रदेश सरकार के आदेश के मुताबिक राज्य में कोरोना की दूसरी लहर से मुकाबले के लिए गठित ग्राम पंचायत स्तर की समितियों ने काम शुरू किया। पापुमपारे जिले के होटो पंचायत के प्रतिनिधियों ने Hollongi मार्केट में कामगारों को Covid SOPs पर किया जागरूक। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश में कोरोना महामारी से निपटने के लिए जांच का दायरा बढ़ाने और स्थानीय कंटेनमेंट जोन बनाने पर दिया जोर। प्रधानमंत्री आज शाम महामारी से निपटने में अपने सफल अनुभवों को साझा करने के लिए राज्य के फील्ड अधिकारियों और जिलाधिकारियों के से कोरोना महामारी से निपटने के लिए अपने नए विचार देने को कहा, ताकि उनके नए सुझावों को महामारी से निपटने की योजना में शामिल किया जा सके। श्री मोदी ने दवाओं और चिकित्सा उपकरणों की कालाबाजारी करने वालों के खिलाफ कड़ाई कड़ाई से कार्रवाई करने को कहा है। प्रधानमंत्री ने जिलाधिकारियों को आश्वस्त किया है कि संक्रमण को रोकने के लिए केंद्र उन्हें बिना किसी हिचक के मदद करेगा। श्री मोदी ने कहा है कि Covid के बढ़ते मामलों के बीच ग्रामीण इलाकों में स्वस्थ चिकित्सा के बुनियादी ढांचों की बड़ी चुनौती है और जिलाधिकारियों पर लोगों तक पहुंचने, उन्हें राहत दिलाने की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। प्रधानमंत्री ने इस बात पर जोर दिया है कि स्थानीय कंटेनमेंट जोन से संबंधित दिशा निर्देशों को सख्ती से लागू करते समय ये ध्यान रखना चाहिए कि लोगों को सामान्य जीवन और आवश्यक वस्तुओं की आपूर्ति में किसी तरह की परेशानी न आए।
आप सब लोग एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका में हैं। आप एक तरह से इस युद्ध के फील्ड कमांडर हैं। आप सब भारत की इस लड़ाई के महत्वपूर्ण फील्ड कमांडर्स के रूप में आज नेतृत्व संभाल रहे हैं। और इस वायरस के खिलाफ हमारे हथियार क्या हैं? हमारे हथियार हैं लोकल कंटेनमेंट जोन्स।
एग्रेसिव टेस्टिंग और लोगों तक सही और पूरी जानकारी। आपको कहीं लगता है कि सरकार द्वारा बनाई पॉलिसी में जिला स्तर पर किसी इनोवेशन की जरूरत है, उस इनोवेशन में से पॉलिसी को ताकत मिलेगी, तो मेरा आपको खुली छूट है, आप जरूर कीजिए। अगर ये इनोवेशन।
अरुणाचल प्रदेश में पिछले 24 घंटे में कोरोना से चार रोगियों की मौत होने से राज्य में इस महामारी से मरने वालों की संख्या बढ़कर पचासी हो गई है। डेडिकेटेड Covid अस्पताल Chimpu Itanagar में दापोरिजो की 20 वर्षीय महिला, डेडिकेटेड Covid अस्पताल पासीघाट में रोइंग के 40 वर्षीय और ईस्ट सियांग जिले के बावन वर्षीय पुरुष और तेजू के ग्रेफ के 40 वर्षीय कर्मी की सोमवार को Covid से मौत हो गई। राज्य स्वास्थ्य सेवा निदेशालय के अनुसार कोरोना की दूसरी लहर में राज्य में सोमवार को Covid के सर्वाधिक 304 नए मामले सामने आए और 214 रोगी स्वस्थ हुए। राज्य में कोरोना के सक्रिय मामलों की संख्या बढ़कर 2030 हो चली तीन सौ छियालीस हो गई है और रिकवरी दर घटकर नवासी प्रतिशत रह गई है। राज्य में पिछले 24 घंटे में Covid जांच के लिए 4,208 सैंपल एकत्रित किए गए। प्रदेश में दर्ज किए गए नए मामलों में Itanagar राजधानी क्षेत्र से नवासी, चांगलांग से 33, तवांग से 21, नामसाई से 19, लोहित और अपर सुबनसिरी से 18 अठारह, वेस्ट कामेंग से 16, LowerDibangValley से 13, लोअर सुबनसिरी से 12, अंजाव से 9, कामले से 6, पापुमपारे से 4, तिरप, EastKameng, वेस्ट सियांग, लेपारादा और लोअर सियांग जिले से तीन तीन, शी योमी से 2, सियांग और लोंगडिंग जिले से एक एक मामले शामिल हैं, जबकि स्वस्थ हुए रोगियों में Itanagar राजधानी क्षेत्र से उनतालीस, LowerDibangValley से 25, अपर सुबनसिरी से 22, चांगलांग से 19, नामसाई से 14, पापुमपारे, लोअर सुबनसिरी और लोअर सियांग से 13 तेरह, वेस्ट कामेंग से 9, EastKameng, तिरप, अंजाव, तवांग और दिवांग वैली से 6, लोहित वेस्ट सियांग से चार चार, लेपारादा और ईस्ट सियांग से तीन तीन, कामले, अपर सियांग और सियांग से एक एक रोगी शामिल है। देश में Covid संक्रमण के नए मामलों में निरंतर कमी आ रही है। हालांकि कई राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में मामलों अभी भी बढ़ रहे हैं। देश भर में पिछले 24 घंटे में Covid के चार लाख बाईस हजार से अधिक रोगी स्वस्थ हुए और दो लाख तिरसठ हजार नए मामले सामने आए। इस दौरान चार हजार तीन सौ उनतीस रोगियों की कोरोना से मौत होने से इस महामारी से मरने वालों की संख्या दो लाख अठहत्तर हजार से अधिक हो गई है। देश भर में Covid के सक्रिय मामलों की संख्या तैंतीस लाख तिरपन हजार और पिछले 24 घंटे में अठारह लाख उनहत्तर हजार सैंपलों की जांच की गई। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार अब तक देश में 18 करोड़ 29 लाख से अधिक Covid टीके लगाए जा चुके हैं। देश में अब तक 18 करोड़ 44 लाख Covid टीके लगाए गए हैं। इधर असम सरकार ने राज्य में Covid-19 मामलों को बढ़ने से रोकने के लिए जिलों के अंदर लोगों और वाहनों के आवागमन पर शुक्रवार से रोक लगाने का फैसला किया है।
राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने इस बारे में कल एक आदेश जारी किया था। स्वास्थ्य विभाग ने 50 वर्ष की आयु वर्ग से ऊपर और अन्य बीमारियों से ग्रस्त लोगों को होम आइसोलेशन की बजाय संस्थागत आइसोलेशन में रहने को कहा है। स्वास्थ्य विभाग ने ऐसे रोगियों को सात दिन तक संस्थागत आइसोलेशन में चिकित्सा निगरानी में रहने के बाद छुट्टी दिए जाने पर सात दिन तक घर में आइसोलेशन में रहने को कहा है। अरुणाचल प्रदेश सरकार के आदेश के मुताबिक राज्य में कोरोना की दूसरी लहर से मुकाबले के लिए गठित ग्राम पंचायत स्तर की समितियों ने काम करना शुरू कर दिया है। पापुमपारे जिले के बालीजान सर्कल के तहत आने वाले होटो पंचायत में बनी ऐसी ही एक समिति ने आज Hollongi मार्केट कमेटी के साथ मिलकर पहले चरण में Hollongi मार्केट इलाके में कोरोना महामारी के बारे में लोगों को जागरूक किया। समिति के सदस्यों ने इलाके में निर्माण कार्य में लगे मजदूरों को Covid SOPs का पालन करने और सप्ताह में एक बार कोरोना टेस्ट कराने की सलाह दी। दूसरे चरण में ये समिति बुधवार को Hoto पंचायत के गांव में जागरूकता अभियान चलाएगी। Hoto पंचायत के प्रधान ताबा ताकार ने बताया है कि पंचायत प्रतिनिधियों, गांव बूढ़ा और आशा और आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर गांव में जागरूकता अभियान चलाया जाएगा और कोरोना के खिलाफ लड़ाई में राज्य सरकार को हर संभव सहयोग दिया जाएगा।
तो आज हम हम लोग का Hollongi का चेक पोस्ट का ओसी सर से भी हम लोग मिलके थोड़ा ब्रीफिंग किया और जितना भी हम लोग का जीबी है और Gram Panchayat है, आंगनबाड़ी वर्कर है, आशा है, सब मिलके हम लोग कुछ डिस्कस किया। डिस्कस करने के बाद हम लोग ये किया कि आज हम लोग का जो Hollongi का मार्केट, यहाँ से आज हम अवेयरनेस शुरू किया है ताकि जितना भी हम लोग का गाइडलाइन है, SOP है, मेंटेन किया जाए। ये हम लोग का आज रहा फर्स्ट पेज। तो सेकंड पेज रहा हम लोग कल हम लोग का जितना भी हम लोग का Hoto Hollongi पंचायत का जितना भी बस्ती में हम लोग अवेयरनेस किया जाएगा, तो रोज ही हम लोग अनाउंसमेंट करेगा। तो कल हम लोग का जितना भी पीआर लीडर है, सब मिलके हम लोग बस्ती बस्ती में जाके हम लोग अनाउंसमेंट करेगा ताकि किस तरह से हम लोग का ये Covid-19 को, ये Corona Virus को हम लोग बच के रहना है।
EastKameng जिले के Seba विलेज में कोरोना की दूसरी लहर के खिलाफ लड़ाई के लिए गठित Gram Panchayat स्तर की समिति स्थानीय लोगों को Covid से बचाव के बारे में लोगों को जागरूक कर रही है। Seba विलेज के ग्राम चेयरमैन ने आज लोगों को हाथों को सैनिटाइज करने और mask लगाने के बारे में जागरूक करने के अलावा उन्हें mask और sanitizer वितरित किया। Itanagar राजधानी क्षेत्र जिला प्रशासन एक तरफ जहां लॉकडाउन का पालन सुनिश्चित कराने में लगा हुआ है, वहीं दूसरी तरफ Covid महामारी से मरने वाले कई लोगों का अंतिम संस्कार भी उनके परिजनों की सहमति से कर रहा है। ईएसी दातुम गादी सहित कई अधिकारियों ने कल डेडिकेटेड Covid अस्पताल Chimpu में कोरोना महामारी से मरने वाले एक महिला का अंतिम संस्कार किया। Itanagar जिला प्रशासन ने पिछले तीन सप्ताह में चार Covid रोगियों के शव का अंतिम संस्कार किया है।
LowerDibangValley जिला उपायुक्त K.N. Damo ने लोगों से जल्द Covid का टीका लगवाने की अपील की है। उन्होंने कहा है कि 18 से अधिक उम्र के सभी लोगों को Covid का टीका लगाने के बाद काफी हद तक Covid महामारी पर नियंत्रण पाया जा सकता है।
LowerDibangValley के सभी वासियों को हम ये अनुरोध करना चाहेंगे कि जल्दी से जल्दी वैक्सीन ले। अभी देखा गया है कि 45 इयर्स एंड अबव का, आ, वैक्सीनेशन परसेंटेज बहुत लो है, तो ये जो है बहुत ही, अ, चिंताजनक बात है। तो सभी से गुजारिश है कि जल्दी से जल्दी वैक्सीनेशन लें और इस बीमारी का वैक्सीनेशन ही एक परमानेंट सॉल्यूशन है। हम बाकी जो है फेस मास्क यूज़ करते हैं, हैंड सैनिटाइज़र यूज़ करते हैं, सोशल डिस्टेंसिंग यूज़ करते हैं, ये सब तो ज़रूरी है। ज़रूरी इसलिए है कि आजकल पता नहीं है कहाँ से ये बीमारी आ जाता है, तो उससे रोकथाम के लिए है। तो परमानेंट सॉल्यूशन जो है वैक्सीनेशन ही है। ये बिल्कुल टेस्टेड है और जिस, जिसने भी वैक्सीनेशन ले चुका है उसका जो है डेथ रेट जो है बहुत ही कम है, नहीं के बराबर। अनटिल और अनलेस किसी का इम्यून सिस्टम बहुत कमज़ोर क्यों हो और जिसका ऑलरेडी बहुत सीरियस मेडिकल हिस्ट्री है, उनके लिए मैं नहीं बता पाऊँगा, लेकिन ये बिल्कुल प्रूफ्ड एंड टेस्टेड है कि वैक्सीनेशन ज़बरदस्त काम करते हैं लोगों को। तो इसीलिए वैक्सीनेशन के लिए देरी ना करें, जल्दी से जल्दी अपने अपने हॉस्पिटल में जाके अपना नाम पंजीकरण ले करें और वैक्सीन को जल्दी से जल्दी लेने का सब लोग जो हैं प्रक्रिया शुरू कर दें।
विधायक कालिंग मोयोंग ने कोरोना की दूसरी लहर के खिलाफ लड़ाई में जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग के साथ लोगों से सहयोग की अपील की है। बाकिन परतिन जनरल अस्पताल पासीघाट में सोमवार को 18 से 44 आयु वर्ग के लोगों के लिए Covid टीकाकरण का शुभारंभ करते हुए उन्होंने लोगों से SOP का कड़ाई से पालन करने की अपील की। जिला चिकित्सा अधिकारी कालिंग दाई ने लोगों से टीका लगवाने के बावजूद अनिवार्य रूप से mask लगाने और सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करने की अपील की। इधर एफआरयू रुकसिन में टीका लगवाने वाले युवाओं ने तीसरे चरण के Covid टीकाकरण के लिए कोविन पोर्टल पर लाभार्थियों से रजिस्ट्रेशन कराने को कहा है।
तरफ से यही अनुरोध है, सब 18 टू 44 रजिस्ट्रेशन जो किया है बहुत अच्छा है और जो नहीं किया अभी आप लोग करिए। और एक फ़ायदा है कि एक मोबाइल में 4 आदमी का रजिस्ट्रेशन कर सकता है और सोशल डिस्टेंस और सैनिटाइजर ये सब आप लोग मेंटेन करिए।
तो वैक्सीनेशन के बाद, अ, मुझे ऐसा कोई रिपोर्ट दिया गया है कि, कि वैक्सीनेशन का बाद mask लगाना के ज़रूरी, ज़रूरी नहीं होता है। ऐसा बात नहीं है, वैक्सीनेशन के बाद भी आपको mask लगाना होता है वैक्सीनेशन होने के बाद भी आपको इन्फेक्शन हो सकता है। हालांकि वैक्सीन लेने के बाद, दो डोज वैक्सीन लेने के बाद आपको इन्फेक्शन होने पर भी आपको जो, जो बीमार होगा वो माइल्ड होगा और आपका हॉस्पिटल, हॉस्पिटलाइजेशन होने का जो चांस है वो ऑलमोस्ट ना का बराबर होता है।
Covid महामारी से स्वस्थ होने वाले LowerDibangValley जिले के जाजू पुल ने लोगों से कोरोना बीमारी से संघर्ष कर रहे रोगियों और उनके परिवारों को भावनात्मक सहयोग करने की अपील की है। उन्होंने कहा है कि कोरोना रोगी के लिए चिकित्सकीय सहायता के साथ-साथ सामाजिक सहयोग काफी मायने रखता है।
अ, मुझे 20 अप्रैल 2021 को, अ, पॉजिटिव हुआ था मेरा। हमको डॉक्टर लोग ने, अ, सलाह किया कि, अ, होम आइसोलेशन के लिए, अ, उसके साथ मेडिसिन दिया हमको। मेरा एक्सपीरियंस ये भी रहा कि ये जो Covid है वो जैसे आदमी लोग जैसे उसको लाइटली ले रहा है तो वो वैसा नहीं है। मुझे अराउंड 8 डेज तो टोटली हमको बिस्तर में हमको रहना पड़ा। 14 डेज आइसोलेशन में, अ, आइसोलेशन के समय में, अ, मैंने कुछ जैसे डॉक्टर लोग ने जैसे सलाह किया वो, वो मेंटेन किया। तो खान पान में, अ, फ्रूट्स वगैरह खाया, गर्म पानी कंटिन्यू लिया, उसके बाद स्टीमिंग किया और बीच बीच में ब्रीदिंग एक्सरसाइज वगैरह किया। मैं, मेरा वो रिक्वेस्ट है कि सबसे रिक्वेस्ट है कि ये Covid को लाइटली ना लें, अ, जो गवर्नमेंट का गाइडलाइंस है उसको अच्छा से फॉलो करें। और दूसरा चीज़ ये है कि अगर इनकेस आपका कोई आस पड़ो-, पड़ोसी या कोई अगर दोस्त अगर पॉजिटिव हो तो उनको कॉल करके या मैसेज करके उनका हाल चाल पूछे ताकि वो मोटिवेट रहे।
प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के अंतर्गत सोमवार को Itanagar राजधानी क्षेत्र के Yogin valley fair price shop पर राशन कार्ड होल्डर्स को प्रति व्यक्ति 5 किलो की दर से चावल वितरित किया गया। लाभार्थियों ने Covid महामारी के दौरान मई और जून महीने के लिए गरीब परिवारों को मुफ्त राशन देने की केंद्र सरकार की योजना पर खुशी जताते हुए कहा है कि इससे उन्हें इस कठिन समय में काफी राहत मिली है।
ये आज ना इतना खुशी है हम लोग के वो बोलने से लॉकडाउन में हम लोग को इतना गवर्नमेंट जो है वो कोऑपरेटिव वो से हम लोग को इतना मदद दिया है। हम लोग जितना वो मिलना है उससे भी ज़्यादा ना 60 किलो हम लोग को, हम लोग को 30 किलो हम लोग मिलता है ना, कार्ड में 30 किलो मिलता है, उससे भी ज़्यादा हम लोग को और भी 30 किलो फ्री में दे रहे हैं ना। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा काम किया है हम लोग।
सरकार का धन्यवाद, हम लोग को गरीब को चावल वावल देने के लिए राशन दे, फ्री राशन दे रहा है तो हम लोग को मिल रहा है तो अच्छा है। और भी सरकार से उम्मीद करता है तो थोड़ा और कुछ देने से हम लोग को अच्छा होना था, जैसे तेल नमक ये सब भी हो गया, दाल उल। हम लोग कमाने वाला अभी लॉकडाउन का वजह से काम वाम भी बंद है तो हम लोग गरीब आदमी कहाँ से खाएगा, तो चावल दिया तो thank you, लेकिन साथ में और कुछ दीजिए तो हम लोग का गरीब के लिए अच्छा होगा।
EastKameng जिले के विभिन्न फेयर प्राइस शॉप पर राशन कार्ड धारकों को प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत मई और जून के महीने का प्रति व्यक्ति प्रति महीने पाँच किलो की दर से चावल का वितरण किया जा रहा है। पासीघाट नगरीय क्षेत्र के लाभार्थी आनंद सरकार, कृष्णा सोनार और ओपंग जामो ने कोरोना महामारी के दौरान गरीब परिवारों को मुफ्त राशन प्रदान करने के लिए सरकार के प्रति आभार व्यक्त किया है।
हम लोग लेबर का काम करता है। Hundred percent sir, hundred percent ये सरकार जो कर रहा है हम लोग का लिए, ये चावल सर जो मोदी सरकार जो फ्री में हम लोग को दे रहा है, बहुत बहुत धन्यवाद है। हम लोग का तो सर देखिए गया साल भी चावल दाल एकदम चना बहुत कुछ मिला है। ये चावल जो दे रहा है सर, हम लोग भूखा से नहीं मरेगा।
मैं हाजिरा करता हूँ। हाजिरा सर अभी फिलहाल तो रुक गया है। हम लोग क्या करेगा, पहले जो था उसी को अब लोग जान, जानते हुए राशन पानी थोड़ा जुगाड़ करके रखा हुआ है। तो अभी सरकार दे रहा है तो आपको अच्छा लगता है, तो अच्छा लगा है, बहुत सुविधा हुआ हम लोग को।
Arunachal Samachar के आज के अंक में इतना ही। जाने से पहले आप सभी से विनरोध, अनुरोध करते हैं कि Covid-19 के दिशा निर्देशों का पालन करें, हमेशा mask लगाएं, बार-बार हाथ धोएं और सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों को मानें। कोरोना महामारी से बचाव के लिए आपका वैक्सीन लगवाना भी जरूरी है। अगर आप वैक्सीन लगवाने के पात्र हैं तो ज़रूर लगवाएं। हम कल फिर हाजिर होंगे अरुणाचल और देश और दुनिया की खबरों के साथ। चलते चलते आपको बता दें कि आप Arunachal Samachar हमारे YouTube channel DD News Arunachal पर भी देख सकते हैं। देखते रहिए अरुण प्रभा। नमस्कार।